आज मैं आपको बताऊंगा कि फूल गोभी और बंद गोभी को गमले में कैसे लगाएं और कितने इंच के गमले में लगाएं। सबसे पहले बात आती है पोटिंग मिक्स की। यदि आप गमले के वज़न को कम करना चाहते हैं तब आप इसे सॉइललेस तरीके से ग्रो कीजिए, जिससे छत पर गमले का वज़न भी कम रहेगा और आपको पौधों में पानी भी कम देना पड़ेगा और जो आप खाद देंगे उसका सही से इस्तेमाल होगा। सॉइललेस तरीके से ग्रो करने के लिए आपको लेना है सत्तर प्रतिशत कोकोपीट। कोकोपीट के बाद आपको लेना है तीस प्रतिशत कंपोस्ट। किसी भी टाइप के फुल डिकम्पोज कंपोस्ट को ले लीजिए। सेवेंटी थर्टी के रेशियो में लगाने से फ़ायदा ये है कि आप इस पोटिंग मिक्स को बार बार बल्कि चार पाँच सालों तक इस्तेमाल कर सकेंगे। फिफ्टी फिफ्टी में भी मिला सकते हैं, लेकिन फिर दो तीन दफ़ा यूज़ करने के बाद ये मिक्सचर ख़राब हो जाता है। बेहतर है कि आप सेवेंटी थर्टी में मिक्स कीजिए। नीम की खल्ली है तो आप उसको भी दे सकते हैं। मिट्टी का इस्तेमाल करके पौधों को लगाना चाहते हैं तब आपको लेना है फिफ्टी प्रतिशत मिट्टी, उसमें तीस प्रतिशत किसी भी टाइप की फुल डिकम्पोज कंपोस्ट को मिला देना है और बीस प्रतिशत कोकोपीट को। अब बात आती है गमले के साइज़ की। फूल गोभी और बंद गोभी के एक पौधे को 12 इंच के गमले में लगाना चाहिए। वैरायटी के हिसाब से आप यदि बहुत बड़े साइज वाली वैरायटी है तब आप 14 इंच के गमले में लगा लीजिए। पौधों को लगाने में इस बात का ख्याल रखना है कि कम से कम आपको तीन से चार इंच जगह रहने देना है। फिर जैसे जैसे पौधा बड़ा होते जाए और वैसे वैसे इसी पोटिंग मिक्स को भरते जाइए। गमले में जगह रखने पर और बाद में भरने से प्लांट मजबूत होता है और बड़े साइज की फूल गोभी या फिर बंद गोभी मिलता है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, कम पानी देना है और पौधे को लगाने के दो दिनों के बाद आप इसे पूरे दिन की धूप में रख दीजिए।